ओम शांति। आज अव्यक्त मुरली का जो हम रिवीजन कर रहे हैं, सत्तावनवीं मुरली है। अव्यक्त मुरली का विषय है विश्वपति बनने की सामग्री। बाबा ने 11 जून 1970 को सुनाई। आज सतगुरुवार के दिवस किस लिए विशेष बुलाया है? आज कुमारियों का कौन सा दिवस है? समाप्ति समारोह। समाप्ति समारोह नहीं, लेकिन आज का सतगुरुवार का दिन विश्वपति बनने की शुभ अविनाशी दशा बिठाओ। सतगुरुवार का दिन विश्वपति बनने का शुभ अविनाशी दशा बैठने का दिवस समझा तो आज बाप दादा विश्वपति बनने की क्या सामग्री लाए होंगे? जब कोई समारोह होता है तो जब कोई समारोह होता है तो उसमें सामग्री भी होती है। तो आज विश्वपति बनाने के समारोह में विशेष क्या सामग्री लाए हैं? ताज, तख्त और तिलक। फिर इन तीनों को धारण करने की हिम्मत है। ताज को धारण करने के लिए, तख्त पर विराजमान होने के लिए, तिलक को धारण करने के लिए क्या करना पड़ेगा? अगर ये धारण करने की हिम्मत है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? एक तो त्याग, दूसरा तपस्या और सेवा। तिलक को धारण करने के लिए तपस्या और ताज को धारण करने के लिए त्याग और तख्त पर विराजमान होने के लिए जितनी सेवा करेंगे उतना अब भी तख्त नशीन और भविष्य भी तख्त नशीन बनेंगे।
इन तीनों बातों से ही तीन तीनों चीजें धारण कर सकेंगे। अगर एक भी धारणा कम है तो फिर विश्वपति नहीं बन सकेंगे। समझा? तो इन तीनों गुणों की अपने में संपूर्ण धारणा की है। तीनों में से एक भी छूटे नहीं। तब शूरवीर का जो नारा दिया है वो कार्य कर सकेंगे। तीनों की प्रतिज्ञा की है, त्याग किसका करेंगे? सबसे बड़े से बड़ा त्याग क्या है? अब सर्विस पर उपस्थित हो रही हो तो उसके लिए मुख्य ये धारणा रखना है कि मैं पन का त्याग, मैं पन का त्याग मैंने किया, मैं ये जानती हूं, मैं ये कर सकती हूं, ये मैं पन का जो अभिमान है उसका त्याग करना है। मैं की बजाय बाप दादा की सुनाई हुई ज्ञान की बातों को वर्णन करो। मैं ये जानती हूं नहीं, बाप दादा द्वारा ये जाना है। ज्ञान में चलने के बाद जो स्वयं अभिमान आ जाता है उसका भी त्याग। जब इतनी त्याग की वृत्ति और दृष्टि होगी तब सदैव स्मृति में बाप और दादा रहेगा और मुख पर भी यही बोल रहेंगे। समझा? तब विश्वपति बन सकेंगी, विश्व की सर्विस कर सकेंगी। अपनी धारणा को अविनाशी बनाने के लिए व सदा कायम रखने के लिए दो बातें याद रखनी हैं। कौन सी विशेष कन्याओं के लिए हैं? एक तो सभी बातों में सिंपल रहना और अपने को सैंपल समझना। जैसे आप सैंपल बन दिखाएंगे वैसे ही अनेक आत्माएं भी ये सौदा करने के लिए पात्र बनेगी।
सैंपल दिखाएंगे, वैसे ही अनेक आत्माएं भी ये सौदा करने के लिए पात्र बनेगी। इसलिए ये दो बातें सदैव याद रखो, अपने को ऐसा श्रेष्ठ सैंपल बनाना है। श्रेष्ठ सैंपल बनाया है, जो अच्छा सैंपल निकलता है उनके फिर छाप भी लगाई जाती है। उनको फिर क्या लगाई जाती है? छाप, स्टैंप लगा दी जाती है, रजिस्टर कर दिया जाता है। आप कौन सी छाप लगाकर जाएंगी जो कभी मिटे नहीं? शिव शक्तियां और ब्रह्मा कुमारियां साकार में, ब्रह्मा कुमारियां सरकार में दो निमित्त बनी हुई बड़ी अथॉरिटी ये छाप लगा रही है। इसलिए ये याद रखना कि मिटेंगे, लेकिन कब हटेंगे ये नहीं, लेकिन कब हटेंगे नहीं। संस्कारों में चाहे सर्विस में, चाहे संबंध में, सर्व बातों में अपने को मिटाएंगे, लेकिन हटेंगे नहीं। हटना कमजोरी का काम है। शिव शक्तियां अपने को मिटाती हैं, ना कि हटती हैं। तो ये बातें याद रखनी है। फिर इस ग्रुप का प्रैक्टिकल पेपर कब होगा? अभी की रिजल्ट फाइनल का नहीं है, अभी तो पेपर देने के लिए जा रही है। फिर उसकी रिजल्ट देखेंगे। ये ग्रुप आगे कदम बढ़ा रख, बढ़ा सकता है। बाप दादा ऐसी उम्मीद रखते हैं, इसलिए अब ऐसा समझो अब ऐसा समझो कि जो कर्म बंधन है उसको बहुत जल्दी काट कर फिर मधुबन से संपूर्ण पहचान, संपूर्ण सुख जाए।
मधुबन में समर्पण का समारोह मनाने आना है, इस लक्ष्य से जाना है। फिर इस ग्रुप से कितनों का संपूर्ण समर्पण का समारोह होता है। आज तो महाबली बनने की बातें सुनाई हैं, फिर महाबली चढ़ने के लिए आप आएंगी। महाबली बनने की बात सुनाए, फिर महाबली चढ़ने के लिए आएंगे तो बाप दादा खूब सजाएंगे, सजाकर फिर स्वाहा करना होता है। जितना बाप दादा के स्नेही उतना फिर सहयोगी भी बनना है। सहयोगी तब बड़े बनेंगे जब अपने में सर्व शक्तियों को धारण करेंगे, फिर स्वाहा होना है। जो भी कोई भक्ति की कमी हो तो वो आज, कोई भी शक्ति की कमी हो तो वो आज के दिन ही अपने में भर कर जाना, कभी <clears throat> कभी साथ ले नहीं जाना। कमी अपने साथ नहीं ले जाना। अभी सिर्फ हिसाब किताब चुकतू करने जाते हो, घर जा रहे हो, सेवा स्थान पर जा रहे हो, क्यों जा रहे हो? हिसाब किताब चुकतू करने के लिए। सर्व शक्तियां अपने में भर कर जाएंगे तब चुकतू कर सकेंगे। तो अब फाइनल पेपर के नंबर्स तो जब प्रैक्टिकल कर दिखाएंगे तब निकलेंगे। अच्छा, ओम शांति। कोई प्रश्न हो तो संपर्क करें नाइन टू।